प्रिय मित्रों, आज हम लिवर एंजाइम से संबंधित कुछ चर्चा करने जा रहे हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि लिवर से संबंधित बेसिकली तीन एंजाइम्स होते हैं, जिनमें एक एसजीओटी, दूसरा एसजीपीटी और तीसरा जो लिवर स्पेसिफिक होता है वो जीजीटीपी कहते होता है। जो पहले दो एंजाइम हैं जिनको हम एसजीओटी और एसजीपीटी कहते हैं, इनका अन्य नाम एएसटी और एएलटी भी होता है। बहुत से लोग रूटीन में जब अपना हेल्थ चेकअप कराते हैं तो उस हेल्थ चेकअप में वो complete blood count, liver function test, kidney function test, thyroid profile, body में लिपिड प्रोफाइल, ये या विटामिन बी और विटामिन डी आदि ये कॉमन जो रूटीन टेस्ट हैं ये सब लोग कराते हैं। तो इसमें जो liver function test होता है, liver function test में बेसिकली एक तो bilirubin की मात्रा, जिसमें डायरेक्ट और इनडायरेक्ट bilirubin दोनों देखे जाते हैं, और उसके बाद लीवर के कुछ एंजाइम्स और साथ ही साथ एल्ब्यूमिन प्रोटीन, एल्ब्यूमिन ग्लोबुलिन और एल्ब्यूमिन का जो है रेशो, ये सारी चीज़ें बेसिकली देखी जाती हैं। तो यदि किसी व्यक्ति में जो लीवर के एंजाइम्स हैं वो बहुत ज़्यादा मात्रा में बढ़े हुए हैं तो निश्चित रूप से ये जो अवस्था है ये लीवर सेल की इंजरी के कारण से होता है, यानी कि लीवर में कोई ना कोई प्रॉब्लम या लीवर सेल की इंजरी हो रही है, कोई इन्फेक्शन की अवस्था में जैसे वायरल हेपेटाइटिस आदि हो रही हैं, उसमें ये काफ़ी हद तक बढ़ जाते हैं। कई बार अक्सर ये देखने को मिलता है कि ये जो ए एल टी और ए एस टी जो दो एंजाइम्स हैं, इनकी थोड़ी सी मात्रा बढ़ी होती है, यानी कि बॉर्डर लाइन से ये कुछ ऊपर होते हैं, जैसे 40 या 45 की इनकी जो रेंज होती है, तो कई बार ये 60, 70, 40 मतलब 50 या 55 की रेंज में देखने को मिलते हैं। तो थोड़ा सा इन एंजाइम्स का इंक्रीज़ होना ये दर्शाता है कि हमारे शरीर में कहीं ना कहीं फैट metabolism डिस्टर्ब्ड है और फैट metabolism के डिस्टर्ब होने से ये एंजाइम्स थोड़े से बढ़े हुए मात्रा में मिलते हैं। जहाँ तक इसके बिना किसी मेडिसिन के Treatment का विषय है, उसमें हम लोग बेसिकली क्या करते हैं कि कुछ डाइट के मॉडिफिकेशंस कराते हैं। जैसे कि डाइट में एडिक्वेट फ्रूट ऐड करना चाहिए, यानी कि फ्रुक्टोज जो है उसको ऐड किया जाना चाहिए, और जो शुगर है बेसिकली वो बहुत कम मात्रा में कर देनी चाहिए, जितना कम हो सके उतना कम कर देनी चाहिए, क्योंकि शुगर जो भी हम लेते हैं वो अल्टीमेटली फ़ैट में कन्वर्ट हो जाती है और नॉर्मल जो हम फ़ैट लेते हैं उससे ज़्यादा वो फ़ैट का निर्माण करती है बेसिकली।
दूसरा क्या करना होता है कि जब भी हम लंच या डिनर लेते हैं, उसके पहले, जस्ट पहले सैलेड्स जो हैं उनको लेकर के उसके बाद खाना खाना चाहिए बेसिकली। जहाँ तक ऑयल्स की बात है तो ऑयल में हमारे यहाँ जो नॉर्थ इंडिया में है बेसिकली तो वहाँ पर सरसों का तेल खाने के लिए प्रयुक्त होता है। साउथ इंडिया में, केरल आदि में नारियल का तेल या कोकोनट ऑयल बहुत ज़्यादा यूज होता है। तो मेरा ये मानना है कि सरसों का तेल ठीक है और उसके जगह पर सूरजमुखी का तेल या सनफ्लावर ऑयल भी यूज किया जा सकता है। तीसरी बात कि प्रॉपर एक्सरसाइज होनी चाहिए। एक ब्रिस्क वॉक जो है, करीब करीब आधे घंटे की ब्रिस्क वॉक, वो बहुत आवश्यक होती है। यदि हम इन तीन चार छोटी छोटी चीज़ों का ध्यान रखेंगे तो आप देखेंगे कि अगले छः महीने में जब आप एलएफटी कराएंगे तो आपके जो एंजाइम्स हैं वो बिल्कुल नॉर्मल स्थिति में रहेंगे और आपको किसी भी प्रकार की जो लिपिड या फैट को कम करने वाली जो मेडिसिन हैं उनको लेने की कोई भी आवश्यकता नहीं होगी, ये निश्चित है। तो आशा है ये तीन चीज़ें मैं फिर से समराइज़ कर देता हूँ। फ्रूट्स का पर्टिकुलरली सुबह के टाइम ब्रेकफास्ट में पर्याप्त मात्रा में फ्रूट लें, लंच और डिनर के पहले जो है सैलेड्स का भरपूर मात्रा में प्रयोग करें, खाना जो नॉर्मल आप खाते हैं वही खाएं और साथ ही साथ आधे घंटे की ब्रिस्क वॉक करें। यदि आप इनका ध्यान रखते हैं तो निश्चित रूप से ये लिवर एंजाइम्स आपके बिल्कुल नॉर्मल स्थिति में होंगे। Thank you very much.